और सिर्फ उसी से रिलेटेड अगर ज्योग्राफी का मान लीजिए कि कोई पार्ट मिट्टी का खत्म हुआ तो मिट्टी में क्या-क्या क्वेश्चन पूछा उसका डिटेल से चर्चा आपके सामने कर दूंगा। और हाँ दोस्तों, एक बात बता दूं, चाहे कोई भी सब्जेक्ट आपको पढ़ाऊं, ज्योग्राफी पढ़ाऊं, हिस्ट्री पढ़ाऊं, पॉलिटी पढ़ाऊं, उसमें कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद में लास्ट में एमसीक्यू जरूर डालूंगा, जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए कि हाँ भैया ने पढ़ाया तो क्या सच में आपका क्वेश्चन सॉल्व आपसे हो पा रहा या नहीं, क्योंकि वो देखना उसी टाइम में इंपॉर्टेंस होता है। ये अब आते हैं, चर्चा करते हैं वैकल्पिक विषय इतिहास के बारे में। दोस्तों एक बात तो आपको पता होना चाहिए कि Optional Paper हिस्ट्री मैं खुद पढ़ाता हूं, ये मेरा, तो इसके लिए जो है अगली पैंसठवीं जब आप मेंस, आप प्री क्वालिफाई करके जब मेंस लिखोगे तो उस समय मैं कोशिश करूंगा कि मेरी संस्था जो है पटना में पहुंच जाएगी और वहां पे ऑफलाइन क्लास हमारी स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप चाहोगे जुड़ना तो आराम से जुड़ सकते हो और ये ऑप्शनल के लिए आप हमसे आसानी से वहां पे जुड़ सकते हो। और मैंने व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और यहां पे भी अपना व्हाट्सअप नंबर छोड़ दिया हूं। अगर जो लोग हिस्ट्री में पैंसठवीं के लिए इच्छुक है जुड़ने के लिए तो वो लोग अपना नंबर जो है हमारे व्हाट्सएप पे छोड़ दें, जिससे कि मैं अलग से ग्रुप बना के उन्हें अपने व्हाट्सएप में रख लूं और साथ में जब मेरी इंस्टीट्यूट स्टार्ट हो जाएगी तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, जिससे कि आप आ जा सकें। आपको बता दूं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट ये तो थी थोड़ी सी हम अपनी एडवर्टाइजिंग कर दिए ताकि बताना जरूरी है कि आप अपनी संस्था कहां खोल रहे हो, बिहार के कौन से शहर में खोल रहे हो, तो मैं बता दूं कि पटना में ही खुल रहा है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम लोगों के साथ में ये हो रहा है कि हिस्ट्री को लेकर बहुत बड़ी अफवाह है एक तरीके से मार्केट में। एक तरीके से आप कह सकते हो भैया आप हिस्ट्री पढ़ाते हो तो हिस्ट्री के बारे में क्यों ना आप चर्चा करोगे, जो लोग पॉलिटी पढ़ाता पॉलिटी के बारे में चर्चा करेगा, जो लोग सोशोलॉजी पढ़ाता वो सोशोलॉजी के बारे में चर्चा करेगा, जो लोग इकोनॉमी पढ़ाता वो इकोनॉमी के बारे में चर्चा करेगा। ये सच बात है, ये सच है, लेकिन कुछ इसका इतिहास एक तो है ही है और इसका रियलिटी में जो इतिहास है वो भी आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा कि लोगों के अंदर एक फोबिया बैठा हुआ कि इसका पाठ्यक्रम बड़ा, सबसे पहला क्वेश्चन ये आपको आज अभी इसी वक्त क्लियर कर देता हूं कि इसका पाठ्यक्रम बड़ा बिल्कुल भी नहीं है, ये सिर्फ मन में एक सोच है। बताइए इसका पाठ्यक्रम जो आप बड़ा कहते हो तो इसमें पांच पाठ्यक्रम है, सच बात है। अगर लेकर स्टार्टिंग से चलें तो प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास, विश्व इतिहास और आर्ट एंड कल्चर है, कला और संस्कृति, पांच है। अगर देखा जाए तो पांच है। तो आप हमें यह बताइए कि जो आपका आधुनिक इतिहास है, मध्यकालीन इतिहास है, प्राचीन इतिहास है और आर्ट एंड कल्चर, ये चार सब्जेक्ट क्या आपको जीएस में पढ़ना नहीं होता? कभी आप सोचे क्या वहां से आप बाहर निकल जाइएगा? क्या वहां आपको तथ्य और तिथियों का अंबार नहीं मिलेगा? जरा बताइए आप हमें। पक्का मिलेगा, वहां भी आपको रूबरू होना होगा। हां, यहां थोड़ा गहराई से पढ़ना होगा, लेकिन वहां भी आपको पास करने के लिए गहराई से ही पढ़ना पड़ेगा। जितना सिलेबस दिया आयोग वहां पर उतना पढ़ना ही पढ़ना होगा। तो बताइए कि कहां पाठ्यक्रम बड़ा है, जरा हमको समझाइए तो आप डिटेल से। कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसका पाठ्यक्रम इससे बड़ा नहीं है?
अरे सबका पाठ्यक्रम इक्वल ही है, हमारी बस थिंकिंग है, क्योंकि आयोग इतना बड़ा बेवकूफ नहीं बैठा हुआ है कि वो इस तरीके से एक का पाठ्यक्रम खूब बड़ा दे दे और एक का छोटा दे दे। अगर बड़ा दिया तो उसका तोड़ भी तो दे दिया जीएस वाले पार्ट्स में, आप जाके देख लो, फिर बताओ कि कहां पाठ्यक्रम बड़ा है। ऐसा नहीं है कि आप पाठ्यक्रम बड़ा है, ये या तो किसी के द्वारा बोला गया है या तो आप पाठ्यक्रम देख के डर जाते हो। अगर पाठ्यक्रम को अच्छे तरीके से समझाने वाला मिल जाए ना तो हिस्ट्री सबसे बेहतरीन है, क्योंकि हिस्ट्री का अगर एक क्लास में आज ले लूंगा ना तो आपको अगले क्लास के लिए इंतजार होगा। हिस्ट्री जस्ट लाइक एक धारावाहिक चैनल है। फिर आप चाहे आ, कभी सास भी बहू थी, कभी कहानी घर घर की, या पता नहीं कितनी सारी जो आती है ना जोधा अकबर, तो ये पता चलता है कि अगला स्टेप क्या होने वाला। जस्ट लाइक हिस्ट्री है और कोई सब्जेक्ट नहीं है दूसरा, कोई है ही नहीं दुनिया में हिस्ट्री छोड़ के। लेकिन आपको इसी से डर लगता क्योंकि हिस्ट्री आपको सही तरीके से कोई पढ़ा नहीं पाता। मैं अपने आप को इंटेलिजेंट नहीं प्रूफ कर रहा हूं यहां, इस बात का ध्यान रखें। जो भी पढ़ा रहा, चाहे मैं रहूं या कोई भी रहे, बेहतरीन तरीके से अगर जिस दिन जो भी बंदा पढ़ाना शुरू कर दे, जो भी टीचर पढ़ाना शुरू कर दे, आपको हिस्ट्री आपका सबसे बेहतरीन सब्जेक्ट हो जाएगा। मैं एक खुद इंजीनियर हूं, आप एक कहानी थोड़ी सी छोटी सी मैं बता दूं, मैं खुद इंजीनियर हूं, लेकिन मैंने ऑप्शनल में हिस्ट्री चूज किया। क्यों, कभी सोचो? क्योंकि हिस्ट्री ही एकलौता ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें किसी भी फील्ड का कोई भी बैकग्राउंड का स्टूडेंट जो है हिस्ट्री आसानी से उसको उठा सकता है। तो हिस्ट्री का पाठ्यक्रम बड़ा नहीं है। दूसरा आते हैं दूसरे पॉइंट पे, दिमाग के अंदर फोबिया जो रहता है कम अंकों का आना हिस्ट्री में। सही बात है, कम अंकों का। अब बताइए कम अंकों का आना हिस्ट्री का क्या इसमें गुनाह है? आप कैसे हिस्ट्री पे दे रहे हैं? आप क्यों नहीं ये बता रहे हैं कि वो टीचर पढ़ाने वाला बेवकूफ है? आप क्यों ना बता रहे हैं कि वो शिक्षक पढ़ाने वाला बेवकूफ, सॉरी वो छात्र पढ़ने वाला बेवकूफ है? चाहे मैं भी क्यों ना रहूं, मैं भी टीचर क्यों ना, मैं भी बेवकूफ हूं। ऐसा मत समझना किसी टीचर को बता, मैं खुद की बता रहा हूं। और मैं कभी भी किसी पे कोई कमेंट्स नहीं करता हूं, मैं खुद पे करता हूं। मैं ही हो सकता हूं बेवकूफ हूं जो आपको गलत तरीके से पढ़ाया, आपका नंबर कम आ गया। वरना हिस्ट्री इतना बेवकूफ नहीं है और इतना बकवास नहीं है कि हिस्ट्री में किसी का कम नंबर आ जाए। हिस्ट्री तो इकलौता ऐसा है कि अगर कुछ पढ़ के भी नहीं जाएगा ना तो शब्दों का खेल अगर खेलने आ गया, अगर किसने आपको यह बता दिया कि शब्दों का खेल खेला जा सकता है, आप हिस्ट्री में जितना बढ़िया लिख के आ सकते हो उतना बढ़िया कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं जिसमें आप लिख के आइएगा, नहीं लिख के आइएगा। और हिस्ट्री कुछ नहीं रटने का नहीं है, हिस्ट्री बस समझने का है, सुनने का है, अंदर इंटरेस्ट बनाने का है। बाकी दूसरा सब्जेक्ट आपको रटना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। हिस्ट्री सिर्फ और सिर्फ बस सुनने में इंटरेस्ट लगाना है, हिस्ट्री आपका बनकर तैयार है। अब बात रहा अंकों का, तो अंकों का लाने का जिम्मेदारी हमारे जैसे शिक्षक और आपके जैसे छात्र का है। हिस्ट्री का कोई इसमें मतलब कहीं से भी इसका कोई गुनाह नहीं है। आपने हिस्ट्री को गुनाह मान लिए हो, अलग बात है, वो आपका थिंकिंग है, लेकिन गुनाह हम जैसे शिक्षक और आप जैसे स्टूडेंट का है।
वरना हिस्ट्री तो ऐसा है कि हिस्ट्री में ऐसा नंबर ला सकते हो जो इतिहास बन जाएगा, आपके जीते जी वो इतिहास टूट नहीं सकता। और ये सच बात मैं बता रहा हूँ, कोई बड़ी बात फेंक नहीं रहा हूँ। बशर्ते इतिहास पढ़ाने वाला एक मज़ेदार तरीके से पढ़ा है इतिहास, फिर देखो इतिहास में क्या मज़ा आता। तो ये भी आप क्लियर हो गया कि सच बात है, इतिहास में कम अंकों का आना स्टूडेंट्स और टीचर का ज़िम्मेदारी है, इतिहास की नहीं है बेचारी की। हम बस जाने अनजाने उसको बस ब्लेम कर रहे हैं। नेक्स्ट है तथ्यों और तिथियों का अंबार है। सच बात है, इसमें तथ्यों और तिथियों का अंबार है। तो किसमें तथ्यों और तिथियों का अंबार है, जरा हमें समझ आइए। कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है, कमेंट करके बताइए कि इसमें तिथि नहीं है। और अगर तिथि है तो कहाँ तिथि लिखा जाता है? अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में, उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में, ऐसे कर करके तो लोग आगे भाग रहे हैं। कहाँ तिथि लिखते हैं? आप अगर क्वेश्चन बैंक लाए होंगे तो आप जाके खोलिए क्वेश्चन बैंक में। क्वेश्चन बैंक में जो लिखा हुआ होता है, solved question bank, solved mains का, आप देखिए वो तो लिखने वाला एक्सपर्ट होता है। आप देखिए उसने कहाँ तिथियों का ज़्यादा चर्चा किया, जरा दिखाइएगा तो मैं। आपको किसी ने बोल दिया, आपने बस देख लिया और आपने दिमाग के अंदर इमेज बना लिया और आप इतिहास से भाग रहे हैं। इतिहास से भाग के कहाँ जाइएगा? कौन सा सब्जेक्ट में है जहाँ पे सक्सेस हंड्रेड परसेंट है? इवन इतिहास में भी बात करता हूँ, लेकिन हां, इतिहास एक ऐसा सब्जेक्ट है जो जीएस से लेके ऑप्शनल तक, ऑप्शनल से लेके एसे तक और एसे से लेके इंटरव्यू तक साथ आपका देता है, एकदम साथ देता, इक्वली साथ देता। और ये बात को आप भी एहसास कीजिए, मेरी बात को अंदर तक जाने दीजिए। हाँ, ये बात सच है कि मेरा ऑप्शनल हिस्ट्री है, मैं आप लोग को पढ़ाऊँगा तो आपको जोड़ने के लिए इतनी बात ज़रूर बोल रहा हूँ, लेकिन इतनी बात जोड़ने के लिए बोल रहा हूँ और इसमें सच्चाई भी है, इसमें एक बूंद कहीं भी झूठ नहीं है। क्योंकि हर ज़िम्मेदारी मैंने आपको बताया कि शिक्षक की ज़िम्मेदारी मेरी खुद की और आप जैसे स्टूडेंट की भी है। मैंने अपनी भी बुराई किया हूँ, इस बात का ख्याल रखा जाए। साथ में तथ्यों और तिथियों का अंबार है, हाँ है, तो इसमें दिक्कत क्या है? पूरा तिथि तो याद करना नहीं होता और तथ्य तो पूरा याद करने का है नहीं। बस अगर एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, आप लाइए कि कौन सा चैप्टर आपको पढ़ाना, मैं पढ़ाता हूँ आपको। मेरे जैसा सिंपल इंसान यार, अभी तो मार्केट में नाम भी मेरा नहीं है, दस लोग जानते हैं। आप बताइए कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना, कौन सा टॉपिक पढ़ाना हिस्ट्री में, लाइए आपको पढ़ाते हैं और आपसे ही पूछेंगे कैसे नहीं बनता क्वेश्चन, दिख, दिखते हैं, आपको ही पढ़ाएँगे और आपसे ही बनवा देंगे क्वेश्चन, बनेगा, बशर्ते पढ़ाने वाला सही होना चाहिए। फिर तथ्यों और तिथियों की कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो खुद आपके अंदर चला जाएगा। इस तरीके से मतलब स्टेप बाय स्टेप बताएँगे ना कि आपको लगेगा यार स्टेप बाय स्टेप से ही आपको तथ्य और तिथि दोनों के दोनों समझ में आ जाएगा। रटना तो कुछ है ही नहीं है, इतिहास में जिसने रटा वो इतिहास पढ़ा ही कहाँ। फिर तो इतिहास को बस रट्टू तोता की तरह रट लिया। इतिहास जीने का सब्जेक्ट है, इसको इतिहास को लेकर आप जी सकते हैं, इतिहास को रट नहीं सकते हैं, बस जी सकते हैं और जीने की कला आपके अंदर है।
इसलिए अगर आप लोग हिस्ट्री लेना अगर चाहते हो पैंसठवीं में जो लोग हैं, तो आप लोग जो है मेंस के लिए और Optional Paper के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप व्हाट्सअप नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और यहाँ भी है, आप अगर चाहिए तो आप यहाँ पे मैसेज छोड़ के हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्तों, फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। और एक बात और, ये पूरा जितना भी मैंने आपको बताया हूं, अगर इसमें कुछ परिवर्तन करने का रहे, कुछ बदलने का रहे, कुछ जोड़ने का रहे, आपको मैसेज देने का आज भर टाइम है, सिर्फ आज भर। आज पूरा दिन आपके पास में है, आप कुछ भी यहां पे सजेशन दे सकते हैं। उसके बाद कल से जो है ये इसी सिलेबस से और इसी सिलसिलेवार तरीके से हम लोग स्टार्ट कर देंगे। प्लीज आपसे जरूर गुजारिश है कि अपना सजेशन दीजिए। Thank you, नमस्कार।